नमस्कार स्वागत है आप सभी का हमारे चानल में वक्त हो चुला है आज के मौनिंग बुलेटिन का खबर की करते हैं शुरुआत नमांकन के आखरे दिन अर्बल और कूर्था में कुलिक फ्रत्यासियों ने नमांकन परचा दाखिल की अर्बल में विधान सवा में 25 और कुर्था विधान सवा में 26 उमिद्वारों ने अपना नमांकन परचा दाखिल किया कोई कुर्था का बेटा 2020 का विधायक बने है यह पैरा सूट के उमिद्वारी को खत्म करना है और जो राजनितिक दल के लोग जो समझ कुछे यहां के जो जनता को बड़ा कमजोर समझ बैठे हैं कि कि किसी को भी पटना से गया से और अंगाबाद से उमिद्वार को भेज क कर चुनाओं हम जितवालिया विधायक बना लेते हैं जो मौनिया बाबा रबर स्टम बनाते हैं पहला कुर्था की जनता संदेश देगी 2020 में कि मुझे पैरा सूट का उमिद्वार कबूल नहीं है कुर्था का बेटा बेहार 2020 में चुनाओं लड़ करके जाएगा और खास क ने सुखा पड़ी है आजबी किसान करा रहा आज भी गरिविके सीव grocery साने मिल रहा एं सब्सक्राइब हमारे किसानने जुश्कार नहीं लेजेज खोलने का और इसके लिए हर लोग कारगर हैं काम करेंगे अगली ख़वर पालिगंज से हैं पालिगंज में अठारा प्रत्यासियों नामांकन के आकरे दिन विधांसवा चुनाओ को लेकर अपना नामांकन परचा भरा बता दे कि एक अक्टूबर से चल रहे हैं ना नामांकन में आज तक कुल 29 प्रत्यासियों नामांकन कराया है और मोदी जी ने कहा था कि पता नहीं कितना को रुजगार देगे पुरे बिहार पुरे देश के पैमाने बुरुजारी चरम सिमा पर है और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके मादब्स करना चाहता हो कि जब देश में जीडीपी जिस तरह से किसी को फीवर होता है उसको कैसे मापते है थर्मामीटर से मापते है कि कितना टिंपरेचर है उसी तरह से देश की जो अर्थ वेस्था है वह है जीडीपी से मापा जाता है और जीडीपी पुरे दुनिया में दुनिया में जीडीपी सब प अगली कबर पटना की मनेर से है विधासवत चुनाव में संभावित NDA प्रत्यासी का नाम सुनते ही भारे विरोध प्रदर्शन हो रहा है वैश्य और अतिपिछड़ा सामाज के लोगों ने प्रत्यासी बदलने की मांग की है बदादी की मनेर में दूसरे फेज यानि 3 नवं कर मनेर रोड तक विरोध मार्च निकाला है बाजपा की ओर से संभावित उमिद्वार के रूप में प्रदेश प्रवक्ता निखिल आनंद का नाम सामने आया है जो बाहरी यहां का परत्यासी हैं उनको बदलने की मांग करें जो अभी तक जो चर्चन में है हमा में जो हम लोग सुन लहे हैं कि को कि वारी निखील आनंब करके आदमी आ रहे है कि कि पालटी सिंद्वार रहे हैं आ childhood किस बात का है व्यो zeigt झी यह के उन लोकल वोट का वहिश्कार करेंगे। उन्होंने पत्रकारों से बाचित करते हुए कॉंग्रेस के उमेदवार को ललकारते हुए कहा कि मैं आ गया हूँ। मैं उनके साथ अखाडे में चुनाव लडूँगा। अगली खबर बिहार के सासाराम से है। आदस्वासरामे भाजपा छोड़ लोजपा का दामन थामने वाले रामेश्वर चौरसिया ने अपने नामांकन परचा दाखिल किया है। इस ओरान रामेश्वर चौरसिया के समर्थकों ने नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद के नारे भी लगाए। तो हमारे हाँ एक सियो थी तो वो सो रुपईयात कसिलती थी दाखिल खारज में मैंने बोला क्यों गरीबों से पैसा लेते हो किसानों से उसने बंद कर दिया। उसका अधिकारी लेता था पब्लिकली लगा करके क्या जनता दर्वार में करता है। आज चले यह दाखिल खारज में तो सुनते पांच-पच्छा दर लगता है। कौन इसके लिए जिमवार है। क्या कर रहे हैं मुखमंतरी। उनको समझ में नहीं आ रहा है। क्या मुखमंतरी नाटक किया हुए। क्या मने दारू बंद कर दिया। अरे देश के खाजाने को अपने लुटा दिया। बलेक मार्केटियर कर दिया। माफिया को अपने पोस्ट लिया। कौन माफिया कौन दारू बेशता है। सबसे पहले दारू में कौन पकड़ा गया था जेडी यूई का जीला अधेक्ष उनके ग्रीच शेत्रका क्या उसमें करवाई हुई इनके नोटंकी के चलते हम लोगों को यह मजबूरान आना पड़ा है क्योंकि जनता और कारेकरता यह मान चुकी है कि बीजेपी और अगली खबर सिवहर से है शिवर विधान सवर शेत्र से दो बार विधायक रहे वजद्यू के नई वर्तमान विधायक मुहम्मद सवद्दीन पर प्रात्मी की दर्च कराई गई है सिंबल मिलने के बाद पटना से घर वापसी के समय शिवर शहर सहित पिपराही चौक पर ब देर रात प्रात्मी की दर्च कराई गई अगली खबर बढ़रा से है विधान सवर चुनाओ के चुनावे मौसम में आरा के सभी सीटों पर राजनीती अपने चरम पर पहुंच चुकी है ऐसे में हर दिन एक दूसरे के उपर आरोप रत्यारोप का दौर भी जा रही है आरा के साथ विधान सवर सीटों में बढ़रा विधान सवर की चर्चा कुछ जादा देखने और सुनने को मिल रही है बीते दिन पहले बढ़रा के आरजडी विधायक सरोज यादव पर एक बढ़रा विधान सवर की शोसल मीडिया पर जम कर किरकिरी हो रही थी उन्हाने सफाई देते वें बताया कि वो जो आडियो कॉल है वो उनका नहीं है ये राजनेती शडियंत्र किया जा रहा है मौके पर आरोप लगाने वाले यूबग बंटी पास्वान भी मौजूद थे पूरी तरह सहकीन है आपके ऊपर कोई विधायक जिसे बात्चित नहीं हुआ था तो आपको कहा लगता है यह कौन किया होगा आपके नाम पर यह नहीं बता सकते हैं किसी पार्टी प्लिटिक से संबंद रखते हैं नहीं किसी से महीं बता है कोई वहां को भोलता है ले जात इसके यहां मुझे किसी लगा उपुरे नहीं है चीक है आपने कहा कि आप अडियो नहीं है विधायक जिक्तर में अभी तो जांच होगा उसका चांच की उपरां पता चानेगा आपको कोई दबाव बाले बढ़ा गया इस बात को लेकर नहीं ऐसा तो नहीं कि आप एक तरी हम फोल किये थे उसमें घबड़ा गया थे बुल दिये थे आप अब अभी घबड़ाए हुए दिख रहा है कि सचाही नहीं है तो फिर आप इतना घबड़ाई है कि आप आप बढ़ाए है वहीं है प्रेस भूल रहे है वालुगा रहे है जो और यू में बंटी पस्वान न अगली कबर सुपॉल से है सुपॉल में तीसरे चरण में बिधानसवत चुनाव होना है इसको लेकर पुलिस अलर्ट और चाकस हो चुकी है सुपॉल पुलिस अधिक्षक मनोच कुमार के निर्थितु में सदर, SDO और सदर, DSP, बिहार पुलिस और अर्थुषैनिक बल के साथ मिलकर जुले की एंट्री पॉइंट पर संगन वहन जाच कर रहे हैं जाच के दोरान किसनपूर थानर शेतर के NH57 पर टोल प्लाजा के पास संगन जाच अभियान के दोरान एक वहन से 5 लाख रुपए बरामद होने के बाद पुलिस और चौकस हो गई है वहीं जाच के दोरान एक दूसरी कार में सवारिक वैक्ति के पास लाइसेंस पिस्टल भी जब किया गया है रुपए और पिस्टल मामले की जाच लगतार पुलिस कर रही है तो आज की मौनिंग बुलिटिन में बस इतना ही हम साम में एक बर फिर्शे हाजर होंगे दिन भर की बड़ी खबर लेकर नमस्कार